मुंबई में एक घड़ी के ब्रैंड की एन्वर्सिरी के लिए बहुत सारे सितारे जमा हुए यहाँ पर कंगना रनौट, सैफ अली खान, गौरी खान, साथी साथ भी टाउन के और भी सितारे दिखाई दिए सबसे पहले अपने अंदाज में क्वीन कंगना रनौट नज़राई जो की इस घड़ी के प्रेम में थी उन्होंने तस्वीरें की चाहिए, फिर मीडिया से बातचीत के दौरान सुनिये क्या कहना था क्वीन कंगना रनौट का कमिके बातचीत युट रव रहना क्यूंता है आप्यर में क्यूंते है घूच ऍटार नाहिए प्रोग का था में टेका प्रें में प्यूंता है और अजिकि ये लांच हुआ है तो इसका फोटो कहीं हम प्रकों था किसी ने नही नही तखा था कि आपको ये वाच लांच करन तो मुझे पता नहीं था कि मैं क्या पहनू इसके बाद मीडिया के सामने गौरी खान ने भी एंट्री मारी फिर नवाव सैफ अली खान का स्टाइल देखने लायक था डैपर अंदाज में नवाव दिखाई दिये सैफ अली खान ने कुछ एहम बाते हम से शेयर की इसी के साथ बीटाउन के बाकी सितारों का क्या था कहना सुल लीजिए I have a very deep connection actually with Shopard and I said, बोली के ली ने बोल्रयू but the first watch that I bought for myself after I could afford it was a happy sport watch and I still have it with me and yeah, so I have very nostalgic memories with Shopard I'm really happy to be here for Shopard, I'm a very very big fan and a huge follower since forever so yeah, just to be here for their amazing event today is a great thing Shopard is an iconic brand and I've ever since I was a young girl I've always loved their designs there's always something unique but also for a woman there's something always a little whimsical in their watches and it's always lovely to wear one of the Shopard timepieces on your wrist it always makes you feel special well firstly I'm really happy to be part of the 25 celebration of Shopard I love Shopard, in fact I even said that my first watch that I ever bought for myself when I started working was a Shopard so I'm really very, there's a certain sentimental value where a Shopard watch is concerned and I'm really glad that I can be part of it well, आपके पसंदीदा सितारे अक्सर ब्रैंड के launch पर मौजूद होते हैं और वहाँ भी पहुँचकर हम सारी खबरें आप तक ले आने की खोशिश करते हैं so यहीं पर बने रहिए and सबस्क्राइब करते रहिए अबन आप तक लेके रहिए आप कहुँचकर हमस्य कि खुट हैं आप शविड़ों को अज़ जो कि उनके लेए अज एस्हां का पर दोक्राद सितार चंपकर होँआए